नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे YouTube channel PRABHA LMP में। आज हम लेखपाल से संबंधित ग्राम समाज एवं विकास सीरीज नंबर ट्वेल्व लेकर उपस्थित हुए हैं आपके सामने। स्टार्ट करते हैं। उत्तर प्रदेश का दक्षिण पश्चिमी क्षेत्र वायु अपरदन से सर्वाधिक प्रभावित होता है। काली मृदा को रेगुर, करेले, कपासी मृदा कहते हैं। राकड़ मृदा में तिल तथा चने की खेती की जाती है। ऊसर भूमि को रेह, बंजर एवं कल्लर के नाम से भी जाना जाता है। कुएं एवं नलकूप भारत में सिंचाई के प्रमुख साधन है। तमिलनाडु राज्य का सर्वाधिक कृषि क्षेत्र तालाबों द्वारा सिंचित किया जाता है। नलकूपों की सर्वाधिक संख्या कहाँ है? उत्तर प्रदेश में। सर्वाधिक संख्या कहाँ है? उत्तर प्रदेश में है। राजस्थान नहर का नया नाम क्या रखा गया था? इंदिरा गांधी नहर है। ठीक है, राजस्थान नहर का नया नाम क्या है? इंदिरा गांधी नहर। इंदिरा गांधी नहर को सतलज नदी से पानी प्राप्त होता है। उत्तर प्रदेश का पारीछा बांध बेतवा नदी पे, परीक्षा बांध कहाँ पे? ये बेतवा नदी पर स्थित है। उत्तर प्रदेश का सबसे ऊंचा बांध रामगंगा बांध है। उत्तर प्रदेश की सर्वाधिक लंबी नहर शारदा नहर है। गंगा नदी के प्रयागराज से हल्दिया क्षेत्र को राष्ट्रीय जलमार्ग एक घोषित किया गया। ये सब सर्वाधिक सबसे बड़ा जलमार्ग है, राष्ट्रीय जलमार्ग सर्वाधिक बड़ा है। उत्तर प्रदेश में कुल सिंचित कृषि क्षेत्र का अठारह पॉइंट टू प्रतिशत क्षेत्र नहरों द्वारा सिंचित होता है। उत्तर प्रदेश में रानी लक्ष्मीबाई परियोजना बेतवा नदी पर स्थित है। राजघाट बांध एवं नहर परियोजना उत्तर प्रदेश तथा मध्य प्रदेश की संयुक्त परियोजना बेतवा नदी पर बनाई जा रही है। कहाँ पे बनाई जा रही है भैया? बेतवा नदी पे बनाई जा रही है। गोविंद बल्लभ पंत सागर सोनभद्र में स्थित है। उत्तर प्रदेश की गोकुल बैराज जो परियोजना है वो पेयजल परियोजना, अगर पूछा जाए उत्तर प्रदेश की पेयजल परियोजना तो गोकुल बैराज आएगी। फुलहा झील उत्तर प्रदेश के पीलीभीत जिले में स्थित, और यही क्या है, गोमती नदी की जो है उद्गम हुई है यहीं से, पीली फुलहा झील से, ठीक है ना। गोमती नदी का उद्गम कहाँ से? फुलहा झील से। सिंचाई के पानी की आपूर्ति के विनिमय के लिए निर्मित सिंचाई निर्माण को नियामक कहा जाता है। अगर पूछा जाए नियामक क्या होता है तो क्या होता है? सिंचाई की पानी की आपूर्ति के विनिमय के लिए निर्मित सिंचाई निर्माण का जो होता है उसे नियामक कहा जाता है। पानी का वेग परिशुद्धता से मापने के लिए पिटाट नली का प्रयोग करते हैं। किसका? पिटाट नली का। उत्तर प्रदेश में प्रथम वन नीति उन्नीस सौ बावन में लाई गई थी। उत्तर प्रदेश में द्वितीय वन नीति उन्नीस सौ अट्ठासी में लाई गई। राष्ट्रीय स्तर पर प्रथम वन नीति उन्नीस सौ अट्ठासी में आई। उत्तर प्रदेश में वन निगम की स्थापना 25 नवंबर उन्नीस सौ चौहत्तर में हुई। उत्तर प्रदेश का वन प्रशिक्षण संस्थान कानपुर में स्थित, कहाँ? कानपुर में स्थित है। राष्ट्रीय वन सर्वेक्षण संस्थान देहरादून में, पूछा जाए राष्ट्रीय वन सर्वेक्षण संस्थान देहरादून में। उत्तर प्रदेश का वन प्रशिक्षण संस्थान कानपुर में स्थित है।
अब आरक्षित वन, राजकीय वन, सामुदायिक वन, ये सभी क्या वनों के प्रकार हैं। अब देखिएगा, जो वन पूर्ण रूप से राज्य के संरक्षण में, राज्य के संरक्षण, वो राजकीय वन कहलाते हैं, ध्यान में रखिएगा। जो वन पूर्ण रूप से स्थानीय निकाय के संरक्षण में, उसे सामुदायिक वन कहते हैं, ठीक है ना। अब यहाँ पे थोड़ा और देख लेते हैं। संरक्षित वन में पशु चराने तथा लकड़ी काटने की छूट होती, लेकिन जो आरक्षित वन होते हैं, यानी कि जो आरक्षित किए जाते हैं, रिजर्व किए जाते हैं, ना तो वहाँ पे पशु चराई हो सकती, ना ही वहाँ पे लकड़ी कटाई होती, कुछ नहीं होगा, ध्यान में रखिएगा। वन रिपोर्ट प्रत्येक दो साल के अंतराल पर जारी की जाती, प्रत्येक दो वर्ष बाद, ठीक है। वन रिपोर्ट उन्नीस सौ सत्तासी से जारी की जा रही, कब से? उन्नीस सौ सत्तासी से। वृक्ष बंधु पुरस्कार योजना वृक्षारोपण, वन्य जीव संरक्षण को बढ़ावा देने से संबंधित है ये, ठीक है ना, वृक्ष बंधु योजना। Integrated forest scheme, integrated forest protection scheme वनों को चोरों और अग्नि से बचाने से संबंधित है। जो इंटीग्रेटेड फॉरेस्ट प्रोटेक्शन स्कीम ये क्या है? वनों को चोरों और अग्नि से बचाने से संबंधित है। उत्तर प्रदेश में सामाजिक वानिकी योजना उन्नीस सौ छिहत्तर में शुरू की गई थी। उत्तर प्रदेश का प्रथम वन ग्राम वेल्हाथी जो कि सोनभद्र में स्थित है। कहाँ पे स्थित है? वेल्हाथी ग्राम सोनभद्र में स्थित है, ठीक है ना। सघन वृक्षारोपण कार्यक्रम 2005-2006 में चलाया गया था। वन रिपोर्ट 2017 की तुलना में 2019 में वनों में जो है 126.65 वर्ग किलोमीटर में वृद्धि हुई है। कितना? 126.65 वर्ग किलोमीटर में वृद्धि हुई है। वन रिपोर्ट 2019 जो क्रम में है वो सोलहवीं वन रिपोर्ट, यानी कि 2019 में सोलहवीं वन रिपोर्ट जो है प्रकाशित की गई है। अंतर्राष्ट्रीय वन दिवस 21 मार्च को मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? 21 मार्च को। वन रिपोर्ट 2019 के अनुसार उत्तर प्रदेश में सोलह हज़ार पाँच सौ बयासी वर्ग किलोमीटर वन क्षेत्र पाया जाता है। उत्तर प्रदेश में सोलह हज़ार पाँच सौ बयासी। वन रिपोर्ट 2019 के अनुसार उत्तर प्रदेश में 3.04 प्रतिशत वृक्षावरण पाया जाता है। उत्तर प्रदेश में मध्यम सघन वन 4080 किलो वर्ग किलोमीटर है। जो मध्यम सघन वन है कितना है वो? 4080 वर्ग किलोमीटर है। फिर देखते हैं वन रिपोर्ट 2019 के अनुसार उत्तर प्रदेश के सोनभद्र में सर्वाधिक वन क्षेत्र पाया जाता है। कहाँ? उत्तर प्रदेश के सोनभद्र में सर्वाधिक वन क्षेत्र पाया जाता है। उत्तर प्रदेश का संत रविदास नगर में सबसे कम वन क्षेत्र पाया जाता है। सोनभद्र में सर्वाधिक है और संत रविदास नगर में सबसे कम है, ध्यान में रखें। जो कर्नाटक राज्य है वहाँ पे वन और वृक्षारोपण में सर्वाधिक वृद्धि हुई है। किसके अनुसार? ठीक है, उन सोलहवीं वन रिपोर्ट में, किसमें? सोलहवीं वन रिपोर्ट में कर्नाटक राज्य में। जो मैंग्रोव वनों की सर्वाधिक वृद्धि है वो कहाँ है? गुजरात राज्य में। किसमें? वो भी सोलहवीं वन रिपोर्ट यानी 2019 वाले में, ठीक है ना।
भारत के कुल भौगोलिक क्षेत्रफल का 24.56 प्रतिशत हिस्सा वनों एवं वृक्षों से आच्छादित है, केवल 24.56 प्रतिशत। और होना कितना चाहिए, कुल मिलाकर के होना कितना चाहिए, तैंतीस प्रतिशत, यानी कि कुल भौगोलिक क्षेत्र का तैंतीस प्रतिशत कितना होना चाहिए, तैंतीस प्रतिशत जो क्षेत्रों पे वन पाया जाना चाहिए। ये ठीक, ठीक है, ये भी सीरीज आपकी समाप्त होती है। अगली सीरीज में आपसे हम मिलेंगे, तब तक के लिए गुड डे, गुड बाय।